हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे छोटे से गार्डन में आप लोगों का स्वागत है। मैं आज आपको बताती हूँ, देखिए जब भी मेरे घर कोई आता है तो बोलता है कि अरे हमको भी बहुत शौक़ है, हम भी प्लांट्स लगाते, लेकिन हमारे यहाँ पानी की दिक्कत होती है। तो मैं आज आपको एक बहुत ही ज़रूरी टिप्स बताती हूँ जिससे आप अपने शौक़ को पूरा कर सकते हैं। आपको सबसे पहले अपने किचन में बाल्टी रखनी है, उसमें जितना भी हमारा किचन का पानी होता है जो हम बर्तन भिगोने के लिए रख देते हैं, आपका उसको 80 परसेंट पानी खाली बाल्टी में स्टोर कर लेना है। और बच्चों को हम जब भी पीने के लिए देते हैं तो वो 10 परसेंट ही पानी पीते हैं, 80 परसेंट फेंक देते हैं। तो हमको उस पानी को भी स्टोर करना है और पेड़ों में डाल देना है। और मैं आज आपको बताती हूँ, देखिए ये है मेरा अपराजिता का पेड़ पौधा, और देखिए इसमें कितने सुंदर फूल आ रहे हैं। ये प्लांट मुझे इतना अच्छा लगता है और इसके फूल मुझे इतने सुंदर लगते हैं कि जब भी मेरा मन करता है तो मैं एक बार ज़रूर इनको देखने के लिए आती हूँ। देखिए कितना सुंदर कलर है। तो मैं आज आपको बताती हूँ कि मैं इसकी केयर कैसे करती हूँ और मैं इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र डालती हूँ जो मेरे देखिए अब आप देख ही रहे होंगे कि ये कितना घना और इसमें फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो देखिए सबसे पहले मैंने क्या किया है कि मैंने इसकी देखिए इस जगह से जहाँ इसकी जड़ है वहाँ से मैंने बिल्कुल खरपतवार को हटा दिया है। आपको इसी तरीके से बिल्कुल खरपतवार को हटा देना है और मिट्टी से इसकी इस तरह से गोल क्यारी बना देनी है। आप इस तरीके से इसकी गोल क्यारी बना देंगी तो क्या होगा कि जो भी फर्टिलाइज़र हम इसमें डालेंगे वो बिल्कुल बर्बाद नहीं होगा, इसी को लगेगा। और खरपतवार हटा देने से क्या होता है, खर की पूरा जो फर्टिलाइज़र है वो पेड़ ही लेता है। तो देखिए इस तरीके से ये फर्टिलाइज़र मैंने बनाया है। ये है केले के छिलकों का फर्टिलाइज़र और साथ में मैंने इसमें डाली है थोड़ी सी फिटकिरी। फिटकिरी डालने से आप जब इसको डालेंगे और उसके बाद आप देखेंगे कि फिटकिरी और ये केले के छिलके का जो मैंने इसको रात को ही मैंने बना लिया था कि मैंने इसमें तीन से चार केले के छिलके डाल दिए थे और थोड़ी सी फिटकिरी डाल दी थी और उसको मैंने इसमें डाल करके रात भर छोड़ दिया था। और अब इस तरीके से देखिए मैंने अपने प्लांट में डाल दिया है और मैं आपको इसका वीडियो चार पाँच दिन बाद बना करके फिर से बता।